यह 10 bank account अब तक freeze हो चुके हैं जिसमें करीब 80 crore रुपे freeze हुए है investigation में आया है सामने कि कोई 7.5 crore transactions हुए हैं जिसमें 20-21 crore, 1000 crore का transactions हुए हैं यह पैसा कहा से किधर आ रहा है और किस तरह का यह movement है यह अभी तफ्तीश चल रहा है जो minor application जो use करते थे जिसने पैसा लगाया था यह जो चीज़े hack हो चुका है ठीक है या तो company ने fraud किया है यह फिर वाकर हैंकर ने hack किया हुआ है अगर आपका पैसा इसमें पड़ा हुआ है तो आप जो है इसमें सबसे पहले तो अपना account चेंज कर लिजे पासपोर्ट चेंज कर लिजे ठीक है यह चेंज करने के बाद फिर अपने जो आपका जो वैनीजर है उससे बात करके आप वीडियो करें पैसे को ठीक है अभी मुझे लगता है कि साथ company fraud है कि कोई भी किसी भी application कोई भी company security के लिए charges कभी नहीं मांगती ठीक है क्योंकि उनको company आगे चलाना होता है तो मुझे लगता है कि company fraud है यहाँ पर charge मांग रहा है जैसे कि मेरा account है यहाँ पर 4,800 charge मांग रहा है और timing verify के लिए time मांग रहा है यहाँ तो मुझे लगता है कि नहीं यह बदलब की चलो जो पैसा गया गया लेकिन अगर आपका पैसा अपने वीडियो नहीं किया है तो हो स आपके जो पैसा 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 फर्स चुका है ठीक है इस बात की आप दिहां रखना और अगर पैसा रिकावर करने के बाद आप जो है इस अप्लिकाशन को हमेशा के लिए बंद कर देना क्योंकि मुझे लगता है एसी कंपनिया कोई भी कंपनिया आप हर मतलब यह वीडियो सबस्क्राइब चलता है झाल कि इस वह देना फिर्शन कर गरते हैं सब्सक्राइब तो वो नोगों ने उस चीज का थाया उओक्ड यह इसका फाइव ऐसका हो गया एक दोबाए वीडियो की आकोंट में और उसके बास लगाया उनकी यह वाट्स फायएं के आपके करना तो कसी का पैसा वीडरो होता है पैसे का वीडरो होता ही कि से का नहीं होता है तो में आपको बता उगा-टीक्प चैनल Überない रहिएगा वीडियो लाइक देशेंगे